हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप सभी का Electrical Acharya में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग शुरू करने जा रहे हैं ITI Electrician course का चैप्टर नंबर 3। हम ऑलरेडी दो यूनिट्स कवर कर चुके हैं जिसमें हमने कुछ बेसिक टूल्स पढ़े थे, हमने फर्स्ट एड टेक्निक्स के बारे में जाना था, हमने सेफ्टी रूल्स के बारे में समझा था, हमने फायर एक्सटिंग्विशर्स को जाना था और इस तरह के कई सारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स हमने उसमें डिस्कस किए थे। तो अगर आपने वो दो यूनिट्स नहीं देखी हैं तो उन वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है मैंने, पहले आप वो यूनिट्स देख लीजिए और फिर आप इस वीडियो पे आइए। दोस्तों सही मायने में आपका जो electrician course है वो इसी चैप्टर से शुरू होता है, यानी सबसे पहले आपका जो इंट्रोडक्शन है इलेक्ट्रिसिटी से वो इसी चैप्टर से शुरू होगा। तो ये जो चैप्टर है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर होने वाला है, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग इस चैप्टर को पढ़ने के लिए बहुत उत्सुक होंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों चैप्टर नंबर 3 को हम लोग दो हिस्सों में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग fundamental of electricity के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसमें हम लोग एटम के बारे में पढ़ेंगे कि एटम किन चीजों से मिलकर बनता है। फिर हम लोग टाइप्स ऑफ मटेरियल्स के बारे में पढ़ेंगे, यानी मटेरियल्स किस तरह का बिहेवियर दिखाते हैं इलेक्ट्रिसिटी के साथ। कुछ मटेरियल्स कंडक्टिंग होते हैं, कुछ मटेरियल्स insulator होते हैं, कुछ semiconductor होते हैं। तो इन सारे टॉपिक्स को हम लोग पार्ट 1 में कवर करेंगे। चैप्टर नंबर 3 के सेकंड पार्ट में हम लोग बेसिक electrical कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर हम लोग current, voltage, resistance, power, energy और इस तरह के बेसिक टर्म्स को डिस्कस करेंगे। फिर हम लोग ओम्स लॉ के बारे में समझेंगे, देन हम लोग किरचॉफ लॉ को समझने का प्रयास करेंगे, हम लोग लॉज ऑफ रेजिस्टेंस को डिस्कस करेंगे, फिर हम लोग करंट और टेम्परेचर्स के इफेक्ट को डिस्कस करेंगे एंड लास्ट में हम लोग series and parallel combinations of circuits को डिस्कस करेंगे। तो ये जो टॉपिक्स हैं ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, कई सारे एग्जाम्स में इन्हीं टॉपिक्स से क्वेश्चंस आते हैं। तो ये जो चैप्टर है हमें बहुत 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 ध्यान के साथ पढ़ना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों हमारे आसपास जो भी चीजें हमें नजर आती हैं या जिन चीजों को हम महसूस कर सकते हैं, ये सभी चीजें मैटर कहलाती हैं। मैटर को हिंदी में हम लोग कहते हैं पदार्थ, और इस पदार्थ की कुछ क्वालिटीज हैं। पहली क्वालिटी कि कोई भी चीज जो पदार्थ है वो अपने आसपास स्पेस को घेरती है, राइट। और दूसरा, ये जो पदार्थ है इस पदार्थ का खुद का कुछ वजन होता है। तो कोई भी चीज जिसको हम लोग पदार्थ कह रहे हैं वो अपने आसपास की जगह को घेरेगी और उसका कुछ वजन होगा। एग्जाम्पल के लिए हवा लेते हैं, तो हवा को आप जैसे ही बलून में फिल करते हैं तो वो स्पेस को घेरती है, जगह को घेरती है, राइट। और हवा का खुद का भी कुछ वजन होता है। तो आप किसी भी चीज का एग्जाम्पल ले लीजिए, बस, कूलर, टीवी, पंखा, एसी, आपका खुद का शरीर, ये सभी चीजें पदार्थ कहलाती हैं, ठीक है, क्योंकि इनका खुद का कुछ वजन है और ये अपने आसपास जगह को घेरती हैं। दोस्तों पदार्थ छोटे-छोटे इनविजिबल पार्टिकल से मिलकर बनता है, जिन्हें हम लोग मॉलिक्यूल के नाम से जानते हैं। तो ये जो मैटर है, पदार्थ है, पदार्थ मॉलिक्यूल से मिलकर बनता है। अब आपके मन में ये सवाल आएगा कि ये मॉलिक्यूल क्या चीज है। तो मॉलिक्यूल उस स्मॉलेस्ट पार्टिकल को, यानी उस छोटे से कण को कहा जाता है जिसमें सब्सटेंस की, यानी उस पदार्थ की सारी की सारी प्रॉपर्टीज हो। एग्जाम्पल के लिए पानी की बात करते हैं, तो पानी का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है? पानी को हम सभी जानते हैं, पानी को हम लोग एच टू ओ लिखते हैं, राइट। तो पानी का ये जो एक मॉलिक्यूल है, इस मॉलिक्यूल के अंदर दो हाइड्रोजन के एटम होते हैं और एक ऑक्सीजन का एटम होता है। तो यानी इन तीन एटम से मिलकर आपका पानी का एक मॉलिक्यूल बनता है और उस एक मॉलिक्यूल में पानी के सभी गुण होंगे। ठीक है, तो हमने क्या समझा, हमने ये समझा कि मॉलिक्यूल दो या दो से ज्यादा एटम से मिलकर बनता है। ठीक है, तो अभी तक के डिस्कशन को अगर हम समराइज करें तो हमारे आसपास की सभी चीजें मैटर कहलाती हैं। मैटर मॉलिक्यूल से मिलकर बनता है और मॉलिक्यूल किससे बनता है, मॉलिक्यूल एटम से मिलकर बनता है। पर अगर हम लोग एटम को भी तोड़ें और ये समझें कि एटम किन चीजों से मिलकर बना है, तो हम ये पाएंगे कि एटम तीन छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बनता है, जिनको हम लोग प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और electron के नाम से जानते हैं। यानी एटम भी तीन छोटे-छोटे कणों से मिलकर बनता है। इन कणों को सब एटॉमिक पार्टिकल्स कहा जाता है, यानी एटम से छोटे पार्टिकल्स, राइट। तो एटम प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और electron से मिलकर बनता है। एक एटम का जो सेंटर पार्ट होता है, इस सेंटर पार्ट को क्या कहा जाता है, इस सेंटर पार्ट को कहा जाता है न्यूक्लियस, राइट। दोस्तों ये जो न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलकर बनता है। यानी एक एटम के सेंटर में कौन रहता है, एक एटम के सेंटर में रहते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और इसी सेंटर को हम लोग न्यूक्लियस के नाम से जानते हैं। ठीक है दोस्तों, इस न्यूक्लियस के चारों ओर इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते रहते हैं। यानी हमने ये तो समझा कि एटम का जो सेंटर है इसे न्यूक्लियस कह रहे हैं और इसी न्यूक्लियस में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, और इसी न्यूक्लियस के चारों ओर electron रिवॉल्व करते रहते हैं, घूमते रहते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम अपने सोलर सिस्टम की बात करें तो देखो सोलर सिस्टम में कैसा होता है, हमारे पास एक सन है, राइट, एक सूरज है, और इस सूरज के चारों ओर क्या होता है, इस सूरज के चारों ओर ग्रह जो होते हैं वो चक्कर लगाते हैं। तो ऐसे ही एक एटम के साथ भी है। एक एटम का जो सेंटर पार्ट है इसको हम लोग न्यूक्लियस कहते हैं, और इसी न्यूक्लियस के चारों ओर कौन घूमते रहते हैं, इसी न्यूक्लियस के चारों ओर electron घूमते रहते हैं। electron जिस रास्ते में घूमते हैं उस रास्ते को हम लोग ऑर्बिट कहते हैं। जैसे प्लैनेट्स का एक ऑर्बिट होता है जिस दूरी पे वो घूमते हैं, ऐसे ही इलेक्ट्रॉन्स अपने ऑर्बिट में रिवॉल्व करते हैं। और दोस्तों हमारे आसपास जो भी चीजें हमें नजर आती हैं इन सभी चीजों के पास कुछ electrical प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे कि वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकते हैं या नहीं, राइट। और इनके पास electrical चार्जेस से रिलेटेड भी प्रॉपर्टी होती है। उदाहरण के लिए अगर हम protons की बात करें तो protons के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, जबकि electron के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, और न्यूट्रॉन के ऊपर कोई भी चार्ज नहीं होता। तो अगर आप कोई भी मटेरियल लें अपने आसपास, जैसे प्लास्टिक है, रबड़ है, वुड है, कोई भी मटेरियल, हम इन सभी मटेरियल को इन तीन कैटेगरीज में रख सकते हैं। या तो हम कहेंगे कि इसके पास पॉजिटिव electrical चार्ज है, या फिर हो सकता है कि उसके पास नेगेटिव electrical चार्ज हो, या फिर उसके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं हो। तो अलग-अलग मटेरियल्स पे अलग-अलग तरह का electrical चार्ज हो सकता है। तो ये चीज हमें पता होनी चाहिए। दोस्तों जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो एक खास रास्ते पे रिवॉल्व करते रहते हैं, और इस खास रास्ते को हम लोग क्या कहते हैं, इसी खास रास्ते को ऑर्बिट कहा जाता है। तो यहाँ पे आप देखिए कि मैंने एक electron का एक ऑर्बिट आपको इंडिकेट किया है, इसी ऑर्बिट में ये electron रैंडमली इधर उधर कहीं मूव करेगा, और ऐसे ही सभी इलेक्ट्रॉन्स अपने अपने ऑर्बिट पे ही रिवॉल्व करते हैं। दोस्तों यहाँ पे ये जो मैंने एटम आपको दिखाया है, ये किस मटेरियल का मैंने एटम दिखाया है आपको, ये मैंने आपको एटम दिखाया है कार्बन का। तो किसी भी एटम में, जैसे कि कार्बन है तो कार्बन का जो एटॉमिक नंबर है वो 6 है, पर आप कोई भी मटेरियल का एटम ले लीजिए, सभी atoms में नॉर्मल कंडीशन पे, नेचुरल कंडीशन पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की संख्या बराबर होगी नंबर ऑफ protons के, ठीक है। और एक एटम का जो भार होता है, एक एटम का जो मोस्टली वेट होता है वो किसकी वजह से होता है? वो मोस्टली प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की वजह से होता है। और हम ऑलरेडी जानते हैं कि एटम में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कहाँ पे रहते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन एटम के सेंटर पार्ट में रहते हैं। दोस्तों अगर हम वेट का कंपैरिजन करें तो एक electron का जो वेट है वो प्रोटॉन के मुकाबले लगभग 1836 गुना कम होता है, यानी जो प्रोटॉन है वो एक electron के मुकाबले कहीं ज्यादा भारी होता है। अगर मैं एक प्रोटॉन का भार आप सभी के सामने लिखूं तो हम ऐसा कह सकते हैं एक प्रोटॉन का जो वेट होता है वो होता है लगभग one point six seven two six two into ten raise to power minus twenty seven K G, right. तो आप समझ सकते हैं कि एक प्रोटॉन का भार कितना कम होता है, पर एक electron का भार इसके मुकाबले में अगर हम कंपेयर करें तो कितना होगा? एक electron का जो भार होता है वो लगभग nine point one zero nine three eight into ten raise to power minus thirty one K G होता है। तो ये जो एक electron का भार है वो प्रोटॉन के मुकाबले काफी कम होता है, जबकि न्यूट्रॉन का जो भार है वो लगभग लगभग प्रोटॉन के बराबर ही होता है। तो इसीलिए एक एटम का जो मोस्टली वेट होता है वो किसकी वजह से होता है? वो मोस्टली प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की वजह से होता है। तो ये चीज हमें याद रखनी है। ओके, एक और बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाऊंगा, थोड़ा सा ध्यान से समझना है। दोस्तों एटम का जो सेंटर पार्ट है, मैंने आपको शुरुआत में भी बताया, एटम का जो सेंटर पार्ट है वो किससे मिलकर बना है? वो एटम का सेंटर पार्ट प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलकर बना है। और प्रोटॉन पे मैंने आपको बताया पॉजिटिव चार्ज होता है और electron पे नेगेटिव चार्ज है, जबकि न्यूट्रॉन पे कोई भी चार्ज नहीं होता है। दोस्तों ये चीज आप सभी पहले से ही जानते हैं कि अपोजिट चार्जेस एक दूसरे को क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। तो protons क्या करेंगे, electron के ऊपर एक अट्रैक्टिव फोर्स लगाएंगे, राइट। जैसे मैंने आपको समझाया कि एक एटम के सेंटर पे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों रहते हैं, तो प्रोटॉन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होने की वजह से ये प्रोटॉन क्या करेगा, इस न्यूक्लियस के चारों ओर घूमने वाले इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर अट्रैक्टिव फोर्स लगाएगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स पे नेगेटिव चार्ज होता है। तो ये चीज हमें याद रखनी है कि जिन मटेरियल्स पे सेम चार्ज होता है, सेम चार्ज जिन मटेरियल्स पे होगा तो वो क्या करते हैं, एक दूसरे को रिपेल करते हैं, जबकि जिन मटेरियल्स पे अपोजिट चार्ज होता है वो क्या करते हैं, अपोजिट चार्जेस एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। और ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, वो हम सभी को पता होना चाहिए। ओके, एक और चीज जो हमें पता होनी चाहिए वो ये है कि दोस्तों ये जो electron है ये electron रैंडमली मूव करते रहते हैं, राइट। जो भी इसका ऑर्बिट है उस ऑर्बिट में वो रैंडमली इधर उधर मूव करते रहते हैं। और ये जो electron है न्यूक्लियस से एक खास दूरी पे ही मिलेंगे, राइट। और जिस जगह पे ये मिलते हैं इन्हें हम लोग शेल्स के नाम से जानते हैं। ज्यादा डिटेल में हम नहीं जाएंगे इन शेल्स के बारे में, राइट, पर हमें पता होना चाहिए। जैसे इन शेल्स को हम लोग अल्फाबेट से भी डिनोट करते हैं, के, L M N और इस तरह से इन शेल्स को हम लोग डिफाइन करते हैं। हर एक सेल में फिक्स है कि कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर हम फर्स्ट सेल की बात करें तो फर्स्ट सेल में मैक्सिमम दो ही electron आ सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे देखिए ये जो रेड एरिया दिखाया है ये फर्स्ट सेल को इंडिकेट कर रहा है। तो इस फर्स्ट सेल में सिर्फ दो ही electron हैं जिन्हें मैंने ब्लैक कलर के बॉल से दिखाया हुआ है, राइट। अब ये जो शेल्स होते हैं हर एक शेल का अपना एक एनर्जी लेवल होता है, पर हम अभी इस डिस्कशन में इतने डिटेल में नहीं जाएंगे। बस हमें पता होना चाहिए कि हर शेल की अपनी एक क्षमता होती है और हर शेल का अपना एक एनर्जी लेवल होता है। आई होप एटम के बारे में एक बेसिक इंट्रोडक्शन आपको पता चला होगा। चलिए अब हम लोग टाइप्स ऑफ मटेरियल्स की बात करते हैं। दोस्तों अलग-अलग मटेरियल इलेक्ट्रिसिटी को अलग-अलग तरह से ट्रीट करते हैं, यानी वो इलेक्ट्रिसिटी के साथ अलग-अलग रूप में बर्ताव करते हैं। कुछ मटेरियल्स जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर देते हैं, यानी जिनके अंदर से electrical करंट पास हो सकता है, इलेक्ट्रॉन्स पास हो सकते हैं, इन सभी मटेरियल्स को हम लोग क्या कहते हैं, इन सभी मटेरियल्स को electron कहा जाता है। ठीक है, तो इतना हमें याद रखना है। वो मटेरियल्स जो कि electrical करंट को कंडक्ट कर सकते हैं, electrical करंट को पास होने देते हैं, इन सभी मटेरियल्स को हम लोग क्या कहते हैं, इन सभी मटेरियल्स को conductor कहा जाता है। अब अगर हम कंडक्टर्स की बात करें तो अच्छे कंडक्टर्स के एग्जांपल कौन-कौन से हैं? अच्छे कंडक्टर्स के एग्जांपल हैं जैसे कॉपर, एल्यूमिनियम, सिल्वर और गोल्ड, ये सभी अच्छे कंडक्टर्स के एग्जांपल के हैं। अब ये सभी जो कंडक्टर्स हैं ना, इनकी एक खास प्रॉपर्टी होती है। उदाहरण के लिए अगर मैं कॉपर की बात करूं तो कॉपर का एटॉमिक नंबर कितना होता है? कॉपर का एटॉमिक नंबर है 29। ठीक है, अब अगर हम कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करें तो हम क्या लिख सकते हैं, इसके पहले शेल में मैंने आपको अभी आपको बताया कि एक एटम के अंदर अलग-अलग शेल होते हैं के, एल, एम, एन, और हर शेल के अंदर मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो आ सकते हैं वो फिक्स होते हैं। तो पहले शेल में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं और इस तरह से ये अलग-अलग शेल्स में अलग-अलग कैपेसिटी होती है। ठीक है, तो पहले शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स आए? दो, राइट। सेकंड शेल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? सेकंड शेल में मैक्सिमम electron आ सकते हैं आठ। थर्ड शेल में जो मैक्सिमम नंबर ऑफ electron आ सकते हैं वो 18 होते हैं। तो दो, आठ और अठारह, तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स हमारे आ गए? टोटल हमारे अट्ठाईस इलेक्ट्रॉन्स आ चुके हैं। तो लास्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स बचेंगे? लास्ट सेल में सिर्फ एक electron बचेगा, राइट। दोस्तों एक एटम का जो आखिरी शेल होता है, इसी आखिरी शेल को हम लोग क्या कहते हैं? इसी आखिरी शेल को वैलेंस शेल कहा जाता है। और जितनी भी अच्छे कंडक्टिंग मटेरियल्स होते हैं उन सभी कंडक्टिंग मटेरियल्स के वैलेंस शेल में हमें जनरली एक या दो इलेक्ट्रॉन्स देखने को मिलते हैं। तो उदाहरण के लिए हम लोग एक और अच्छे conductor का एग्जांपल लेते हैं, वो कौन सा है? सिल्वर। तो सिल्वर का एटॉमिक नंबर होता है 47, ठीक है। तो पहले शेल में मैक्सिमम कितने electron आ सकते हैं? दो, राइट। सेकंड शेल में मैक्सिमम आठ electron आ सकते हैं, तो वो भी कंप्लीटली हम फिल कर देंगे। थर्ड शेल में मैक्सिमम अठारह electron आ सकते हैं और फोर्थ शेल में भी मैक्सिमम अठारह ही electron आ सकते हैं। टोटल हमने कितने इलेक्ट्रॉन्स अभी यहाँ पे फिल कर दिए? दो और आठ दस, दस और अठारह अट्ठाईस, अट्ठाईस और अठारह हमने कितने 46 भर दिए। तो अगेन सिल्वर जो हमारा conductor है इसका जो आखिरी शेल होगा उसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे? उसमें एक electron आएगा। तो ऑब्वियसली सिल्वर का जो आखिरी शेल यानी जिसको हम वैलेंस शेल के नाम से जानते हैं, तो इस वैलेंस शेल में भी एक ही electron हमें देखने को मिला। तो इस तरह से आप जितने भी अच्छे conductor पाएंगे ना, इन सभी अच्छे कंडक्टर्स के वैलेंस शेल में लास्ट शेल में हमें यूजुअली एक या फिर दो इलेक्ट्रॉन्स देखने को मिलते हैं और इसी वजह से ये सभी जो मटेरियल्स होते हैं अच्छे कंडक्टर्स कहलाते हैं। क्यों? क्योंकि आखिरी शेल में जितने कम इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उतना ज्यादा उस मटेरियल के अंदर करंट फ्लो कर सकता है। अब आपके मन में ये सवाल भी आ रहा होगा क्यों, राइट? पर जब हम लोग बेसिक डेफिनेशंस की बात करेंगे ना, तो वहां पे मैं आपको करंट की डेफिनेशन समझाऊंगा और वहां पे आपको ये बात समझ में आएगी कि मैंने ऐसा क्यों बोला था। पर अभी के लिए आप ये समझ लीजिए कि जिस भी मटेरियल में इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो इजीली हो पाता है उसी को हम लोग अच्छा conductor मानते हैं। और इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो इजीली कब हो पाएगा? जब उस मटेरियल के या जब उस एटम के वैलेंस शेल में, आखिरी शेल में एक या फिर दो इलेक्ट्रॉन्स हो, राइट? कभी-कभी कुछ कंडक्टर्स के आखिरी शेल में तीन इलेक्ट्रॉन्स भी होते हैं तो वो अच्छे कंडक्टर्स नहीं कहलाएंगे। अच्छे कंडक्टर्स के आखिरी शेल में एक या फिर मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन्स ही होंगे। तो अच्छे कंडक्टर्स जो भी हैं जैसे कि कॉपर, एल्यूमिनियम, सिल्वर और गोल्ड, इन सभी का आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन खुद से करके देखिए और मुझे कमेंट में बताइए कि इन सभी के वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स बचे। चलिए अब हम नेक्स्ट टाइप ऑफ मटेरियल्स की बात करते हैं, वो है insulator. दोस्तों इंसुलेटर्स वो मटेरियल होते हैं जो कि इलेक्ट्रॉन्स को आसानी से फ्लो नहीं होने देते या इलेक्ट्रॉन्स के रास्ते में बाधा डालते हैं, राइट? तो इनकी क्या खासियत होगी? ऑब्वियसली insulator जो मटेरियल्स होते हैं इनका जो वैलेंस शेल होगा वो वैलेंस शेल जनरली फुल होता है, यानी इस तरह के जो मटेरियल होते हैं इनके एटम का वैलेंस शेल में हमें यूजुअली पांच से छह या फिर कभी-कभी सात इलेक्ट्रॉन्स भी देखने को मिलते हैं। तो इस तरह के जो भी मटेरियल्स हैं जिनका आखिरी शेल में बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स हैं वो सभी इंसुलेटर्स मटेरियल होते हैं और इनसे करंट पास नहीं हो पाता या फिर बहुत कम मात्रा में करंट पास होता है। इनके एग्जाम्पल कौन-कौन से हैं? Air, glass, rubber, plastic, paper, porcelain, PVC, fibre, mica और ये सभी इंसुलेटिंग मटेरियल हैं। तो हमने क्या समझा? हमने ये समझा कि जिन मटेरियल्स में करंट पास हो सकता है उन सभी मटेरियल्स को हम लोग conductor कहते हैं, यानी जो इलेक्ट्रॉन्स को पास होने देते हैं उन्हें हम लोग कंडक्टर्स कहते हैं। जिन मटेरियल्स में इलेक्ट्रॉन्स इजीली मूव नहीं कर सकते उन्हें हम लोग insulator कहते हैं। और अब कौन सा बचा? अब थर्ड मटेरियल बचा, वो कौन सा मटेरियल है? semiconductor. तो जैसा नाम से पता चल रहा है ना, semiconductor मतलब ये कुछ खास कंडीशंस में ही करंट को पास करता है। तो जितने भी semiconductor मटेरियल्स होते हैं इनकी क्या प्रॉपर्टी होगी कि इनके जो वैलेंस शेल है, इस वैलेंस शेल में यानी इनके लास्ट शेल में हमें कितने इलेक्ट्रॉन्स देखने को मिलेंगे? इनके लास्ट शेल में हमें चार इलेक्ट्रॉन्स देखने को मिलते हैं। अगर मैं आपको एग्जांपल दूं किसी semiconductor मटेरियल का, वो क्या है? सिलिकॉन। सिलिकॉन बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करें तो पहले शेल में मैक्सिमम कितने electron आ सकते हैं? पहले शेल में मैक्सिमम दो electron आ सकते हैं। दूसरे शेल में मैक्सिमम कितने electron आ सकते हैं? जी हाँ, आपने सही बताया, दूसरे शेल में मैक्सिमम आठ electron आ सकते हैं। फाइनल और वैलेंस शेल में कितने electron आएंगे? चार, राइट। तो इस तरह से जो भी semiconductor मटेरियल है इनके आखिरी शेल में हमेशा हमें चार इलेक्ट्रॉन्स देखने को मिलते हैं, राइट। semiconductor मटेरियल के एग्जांपल, एक तो मैंने बताया सिलिकॉन, दूसरा इसका एग्जांपल है जर्मेनियम। ये दो तरह के semiconductor मटेरियल काफी ज्यादा इस्तेमाल किया जाते हैं और इन semiconductor मटेरियल्स का इस्तेमाल हम लोग इलेक्ट्रॉनिक चिप्स को बनाने के लिए, डायोड, ट्रांजिस्टर, आईजीबीटी और इस तरह के सभी डिवाइसेस को बनाने के लिए हम लोग करते हैं। तो semiconductor नॉर्मली करंट को पास नहीं करते, पर एक खास कंडीशन पे, यानी आपको स्पेसिफिक वोल्टेज हो गई या फिर स्पेसिफिक करंट इसके अंदर से पास कराओगे तो ये काम करने लगते हैं। उदाहरण के लिए डायोड, डायोड करंट को पास नहीं करता, पर जैसे ही डायोड के अक्रॉस आप 0.7 वोल्टेज दोगे तो ये काम करने लगता है। तो semiconductor मटेरियल किसी खास सिचुएशन में ही करंट को पास करते हैं। तो आशा करता हूं आपको conductor, insulator और semiconductor इन तीनों मटेरियल्स के बीच का फर्क समझ में आया होगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको fundamental of electricity के कॉन्सेप्ट क्लियर हुए होंगे। इसमें हमने क्या क्या डिस्कस किया, हमने डिस्कस किया एटम के बारे में। हमने ये जाना कि हमारे आसपास जो भी चीजें हमें नजर आती हैं वो मैटर कहलाती हैं और ये मैटर मॉलिक्यूल से बनता है और मॉलिक्यूल अल्टीमेटली एटम से मिलकर बनता है, राइट। फिर हमने ये समझा कि एटम खुद तीन छोटे छोटे सब एटॉमिक पार्टिकल से मिलकर बनता है, जिन्हें हम लोग electron, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के नाम से जानते हैं। फिर हमने ये समझा कि एक एटम का जो सेंटर पार्ट है इसे हम लोग क्या कहते हैं, न्यूक्लियस, जो कि किससे मिलकर बनता है, जो कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलकर बनता है। और इसी न्यूक्लियस के चारों ओर कौन रिवॉल्व करता रहता है, इसी न्यूक्लियस के चारों ओर रिवॉल्व करते हैं इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। और हमने ये भी जाना था कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये खास ऑर्बिट में ही रिवॉल्व करते हैं और एक पर्टिकुलर एनर्जी शेल लेवल पे रहते हैं। फिर हमने ये समझा कि अलग-अलग तरह के मटेरियल कौन-कौन से होते हैं। हमने conductor, insulator और semiconductor मटेरियल के बारे में समझा, राइट। फिर हमने ये जाना कि जो मटेरियल्स electrical करंट को आसानी से पास होने देते हैं, जिनके अंदर electron इजीली पास कर सकते हैं, उन सभी मटेरियल्स को हम conductor कहते हैं। और हमने ये भी जाना था कि कंडक्टिंग मटेरियल्स के वैलेंस शेल में, यानी इनके आखिरी शेल में, वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, अच्छे conductor मटेरियल्स के आखिरी शेल में यूजुअली एक या फिर ज्यादा से ज्यादा दो इलेक्ट्रॉन्स हमें देखने को मिलते हैं। इंसुलेटिंग मटेरियल्स कौन से मटेरियल होते हैं? इंसुलेटिंग मटेरियल वो मटेरियल होते हैं जिनके अंदर से करंट इजीली पास नहीं कर सकता और इनके वैलेंस शेल में पांच, छह या फिर सात इलेक्ट्रॉन्स देखने को मिलते हैं। तो इनका जो वैलेंस शेल है वो ऑलमोस्ट फुल होता है। जबकि semiconductor मटेरियल वो मटेरियल होते हैं जो कि किसी खास अवस्था में ही करंट को पास होने देते हैं, यानी इस तरह के मटेरियल पे जब हम एक स्पेसिफिक वोल्टेज अप्लाई करते हैं तो ये conductor की तरह काम करने लगते हैं और कई बार वोल्टेज को बदल देने से ये फिर insulator की तरह भी काम करने लगते हैं। semiconductor मटेरियल के वैलेंस शेल में हमने समझा था कि इनके वैलेंस शेल में जनरली हमें चार इलेक्ट्रॉन्स देखने को मिलते हैं। दोस्तों conductor, insulator और semiconductor इन सभी मटेरियल्स के हमें एग्जाम्पल भी पता होनी चाहिए। तो मैंने conductor के एग्जाम्पल कौन कौन से बताए थे आपको, copper, aluminium, right, silver, gold, ये सभी एग्जाम्पल हैं अच्छे conductor के, राइट। देन इंसुलेटिंग मटेरियल के एग्जाम्पल कौन से होंगे, पेपर, वुड, रॉक, रबर, ये सभी इंसुलेटिंग मटेरियल के एग्जाम्पल हैं। और semiconductor के एग्जाम्पल कौन है, सिलिकॉन और जर्मेनियम, ये सभी semiconductor मटेरियल के एग्जाम्पल है। तो हमने यहाँ पे fundamental of electricity को कवर कर लिया है। अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप अपने डाउट्स हमें ईमेल कर सकते हैं या फिर आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी अपने डाउट्स को डाल सकते हैं। हमें आपके सभी क्वेरीज को आंसर करने में काफी खुशी होगी। चैप्टर नंबर 3 के नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ये सारे कॉन्सेप्ट को डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।